नेक्स्ट मेथड की तरफ बढ़ते हैं और इस मेथड का नाम है HOFFMANN bromamide degradation reaction. Degradation का मतलब होता है किसी चीज को कम करना, किसी चीज को रिड्यूस करना, किसी चीज को घटा देना। तो HOFFMAN BROMAMIDE REACTION क्या है तो इसके बारे में समझते हैं। इसमें क्या होता है कि amide कंपाउंड का यूज किया जाता है। amide कंपाउंड जो है डायरेक्ट रिएक्ट करता है ब्रोमीन गैस के साथ एल्कलाइन सॉल्यूशन की प्रेजेंस में, तो NaOH या KOH आप ले सकते हैं। अब इस रिएक्शन में क्या होता है कि देखिए सीधे सीधे तौर पे मैं आपको समझा दूं कि आपको ये CO ग्रुप हटा देना है। अगर आप CO ग्रुप हटा देंगे तो आपको डायरेक्ट एक प्राइमरी एमीन मिल जाएगा, जिसमें आप देखेंगे एक कम कार्बन हो जाता है। सपोज करिए कि मेरे पास दो कार्बन का अगर amide है तो आपको एक कार्बन का एमीन मिलेगा, इसलिए इस रिएक्शन का नाम है degradation reaction. Number of carbon atom present in amide, you will always get a product of amine having one less carbon. उसमें एक कार्बन कम होगा। जो भी आप amide का कंपाउंड लेते हैं उसमें जितने भी नंबर ऑफ कार्बन होंगे उससे एक कम कार्बन का एमीन मिलता है। क्यों? क्योंकि ये जो सीओ ग्रुप होता है ना, इनकी इनकी प्रेजेंस में इसमें से बाहर निकल जाता है। सो बाई प्रोडक्ट जो बनता है वो बनेगा NaBr, क्योंकि सोडियम एक मेटल है तो नॉन मेटल के साथ रिएक्ट करेगी। साथ ही साथ बनेगा Na2CO3। आप इसकी जगह पर KOH भी ले सकते हैं। यहाँ पे जब वाटर का मॉलिक्यूल निकलेगा तो दो हाइड्रोजन और लगाने पड़ेंगे। तो इस तरह से ये रिएक्शन आपकी बैलेंस हो जाएगी। Four nitro sodium, four sodium, number of oxygen यहाँ पे हो जाएंगे पांच। तो देखिए चार ये ऑक्सीजन हुई और एक ऑक्सीजन यहाँ पे है, तो टोटल पांच, यहाँ पे दो, यहाँ पे तीन, पांच। R N H two direct आपको क्लब कर देना है। आर एन एच टू आपने इस तरह से क्लब कर दिया है। अब ब्रोमीन दो है, ब्रोमीन वहां पे भी दो है, नंबर ऑफ हाइड्रोजन यहाँ पे देखेंगे टोटल सिक्स है, दो यहाँ पर है, चार यहाँ पर है, इसी तरह दो यहाँ पर है, टू टू जा फोर यहाँ पर है। अब ये रिएक्शन बैलेंस हो चुकी है। अब इसका एक एग्जांपल देखते हैं। अब इसको डिग्रेडेशन क्यों कहा गया, देखिए यहाँ पे नंबर ऑफ, जैसे मेरे पास एक कंपाउंड है C S three C O N H two, अब इसका नाम है एथेनामाइड, इसका नाम है एथेनामाइड या एसिटामाइड। एथेनामाइड में देखेंगे नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, दो कार्बन है। अब इसकी रिएक्शन जब आप कराएंगे ब्रोमीन से और एल्कलाइन सॉल्यूशन की प्रेजेंस में, तो आपको मिलेगा C S three N H two. तो एक कम कार्बन का एमीन आपको मिल रहा है यहाँ पे, क्योंकि दूसरा कार्बन इस कंपाउंड में से बाहर निकल गया in the form of N A two C O three. बाकी आप ऐसे लिख लीजिए two N A B R plus N A two C O three plus H two O. तो इसे बैलेंस भी कर लीजिएगा, नहीं भी करेंगे तो ऑर्गेनिक रिएक्शन में इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है। मेन है आपको रिएक्शन का कॉन्सेप्ट आना चाहिए। सिमिलरली ये रिएक्शन आपकी परफॉर्म होगी एरोमेटिक amide के लिए भी, बेंजामाइड दैट इज बेंजीन की रिंग पे C O N H two group लग, लगा दीजिए, plus B R two plus K O H. इस बार मैंने के ओ एच ले लिया है। So what, uh, the what is the main product, that is aniline. Benzene की रिंग पर एन एच टू ग्रुप लग जाता है तो इसे हम अमीनो बेंजीन या एनिलीन कहते हैं, तो जिसके बारे में आप पहले भी पढ़ चुके हैं। और बाकी आपका प्रोडक्ट हो जाएगा K B R plus K two C O three plus water. तो इस तरह से क्वेश्चन आपको इसमें मिलते हैं। चलिए इस रिएक्शन को भी नोट कर लीजिए। इस रिएक्शन को क्यों डिग्रेडेशन कहते हैं, बिकॉज इसमें एक कम कार्बन का एमीन मिलता है। इसको भी नोट कर लीजिए।